दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका Ak online point YouTube channel में। दोस्तों आज हम बताने वाले हैं बिहार में आई हुई वैकेंसी डाटा एंट्री ऑपरेटर की बेल्ट्रॉन की तरफ से इसका रजिस्ट्रेशन लिंक एक्टिवेट कर दिया गया है, जिसके माध्यम से आप जा करके अपना रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। तो चलिए फटाफट इस वीडियो में हम जान लेते हैं full process step by step कि आप कैसे अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म भर सकते हैं। सबसे पहले आपको अपना ब्राउज़र ओपन करना है। आप दिख रहा होगा एड्रेस बार, यहाँ पे एड्रेस बार में टाइप करना है बेल्ट्रॉन। जैसे इस पर एंटर कीजिएगा तो यहाँ पर आपको बेल्ट्रॉन की साइट खुल करके आ जाएगी। तो यहाँ पे देख सकते हैं रिजल्ट हमें शो कर रहा है। इस रिजल्ट पे हमें फर्स्ट वाले पे क्लिक करना है। जैसे ही फर्स्ट वाले पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमें बेल्ट्रॉन की साइट खुल करके सामने आ जाएगी हमारे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं लेटेस्ट अपडेट में यहाँ पे न्यूज़ एंड इवेंट, यहाँ पे registration link for B S E D C D O दो हज़ार चौबीस एप्लीकेशन फॉर्म, यहाँ पे नोटिफिकेशन फ्लैश हो रहा है। यहाँ से भी क्लिक करके आप अपना रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं, या फिर जैसे थोड़ा सा नीचे आएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं न्यूज़ एंड इवेंट में आपको यहाँ पर भी एक सेम लिंक मिल रहा है। तो आप ऊपर या फिर यहाँ पे दोनों में कहीं भी क्लिक करके जा सकते हैं। तो चलिए अब हम यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं। जैसे यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने एक नया पेज आएगा और यहाँ पे एक फिर से लिंक दिया जाएगा हमें क्लिक करने के लिए। तो चलिए फटाफट इस पर हम क्लिक कर लेते हैं। जैसे इस लिंक पे हम क्लिक करेंगे तो हमें यहाँ पे देख सकते हैं लॉगिन पेज, यानी लॉगिन और रजिस्ट्रेशन दोनों पेज पे लेकर के आ गया है। यहाँ से आप अगर पहले से रजिस्ट्रेशन कर चुके हैं तो यहाँ पे लॉगिन अपना यूज़र आईडी और पासवर्ड डाल करके लॉगिन कर सकते हैं, या फिर अगर नए कैंडिडेट हैं आप तो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा रजिस्ट्रेशन करने के लिए, तो यहाँ पे रजिस्टर here पे क्लिक करना है। जैसे ही रजिस्टर here पे क्लिक करेंगे तो आपका रजिस्ट्रेशन का फॉर्म खुल जाएगा। ये देख रहे हैं रजिस्ट्रेशन फॉर्म लोडिंग ले रहा है, इसके लिए हम थोड़ा सा इंतज़ार कर लेते हैं हंड्रेड परसेंट तक कंप्लीट होने के लिए। तो ये देख सकते हैं दोस्तों हंड्रेड परसेंट कंप्लीट हो गया है और यहाँ पे हमें एक इंस्ट्रक्शन दिया जा रहा है, पे हम एग्री कर देते हैं। जैसे ही I agree करेंगे तो यहाँ पे हमारे सामने पूरा का पूरा एप्लीकेशन खुल जाएगा। यहाँ पे आपको बस अपना बेसिक डिटेल डाल करके रजिस्ट्रेशन करना होगा। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों अब मैंने अपना रजिस्ट्रेशन फॉर्म में बेसिक डिटेल अपना डाल दिया है। यहाँ पर देख सकते हैं अक्षत तिवारी अपना फर्स्ट नेम और लास्ट नेम डाल दिया है, यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ डाल दिया है। यहाँ पे मैं अपना नाम कभी चेंज नहीं किया हूँ इसलिए मैंने नो कर दिया है। आपके सिचुएशन में अगर चेंज किए हैं तो यस कीजिएगा, अगर नहीं किए हैं तो नो कर दीजिएगा। उसके बाद मैंने अपना मोबाइल नंबर डाल दिया है। यहाँ पे एक अल्टरनेट मांग, नंबर मांगा जा रहा है, अगर आप देना चाहें तो दे सकते हैं। मेरे सिचुएशन में मैंने इसे खाली छोड़ा है। यहाँ पे अपना ईमेल आईडी डालेंगे। यहाँ पे अपना सारा बेसिक डिटेल डालने के बाद यहाँ पे I agree पे क्लिक कर लेना है और यहाँ पे जनरेट ओटीपी पे क्लिक कर लेना। आपको मोबाइल और ईमेल दोनों पे ओटीपी प्राप्त हो जाएगा। जैसे ही जनरेट ओटीपी पे क्लिक कीजिएगा यहाँ पे आपको एक कैप्चा खुल करके सामने आएगा। इस कैप्चा को आप फिल कर लीजिएगा। तो चलिए मैं इस कैप्चा को फटाफट फिल कर लेता हूँ। अब यहाँ पे आपको सबमिट पे क्लिक कर देता है।
यहाँ पे देखेंगे जैसे ही सबमिट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे लिख रखा है kindly use OTP receive on your mobile number और ईमेल एड्रेस। आपके मोबाइल नंबर और ईमेल एड्रेस दोनों पे ओटीपी आ जाएगा, दोनों में से कोई सा भी डाल सकते हैं। तो ओके करने के बाद यहाँ पे हम ओटीपी का इंतज़ार कर लेते हैं। मेरा ओटीपी आ गया है और मैं ओटीपी भर लिया हूँ और अब मैं यहाँ पे वैलिडेट ओटीपी पे एक बार क्लिक कर दूंगा। जैसे ही वैलिडेट ओटीपी पे क्लिक किया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं OTP has been validated successfully. तो यहाँ पे आपको ओके कर देना है। जैसे ही ओके करेंगे तो यहाँ पे आपको कैप्चा दिखेगा, कैप्चा भर लीजिएगा, मैंने भर लिया है। और यहाँ पे री वेरीफाई पे क्लिक कर देना है। जैसे ही री वेरीफाई पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए मेरा एक जेंडर छूट रखा है तो यहाँ पे ये हाईलाइट हो गया। आपका भी कुछ छूटा होगा तो ये आपको यहाँ हाईलाइट कर देगा। तो चलिए अब यहाँ पे हम जेंडर चूज़ कर लेते हैं अपना। तो ये देख सकते हैं यहाँ पे हम अपना जेंडर सेलेक्ट कर लेते हैं। जैसे जेंडर सेलेक्ट करेंगे ये आपका सही हो जाएगा। तो जेंडर सेलेक्ट करने के बाद मैं यहाँ पे फिर से देख लेता हूँ एक बार, कैप्चा सेम है, कोई दिक्कत नहीं है। तो यहाँ पे अब मैं एक बार फिर से रीवेरीफाई पे क्लिक कर दे रहा हूँ। जैसे ही रीवेरीफाई पे क्लिक किया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वेरिफिकेशन के लिए सारा कुछ दे दिया है। तो इसको एक बार आपको मैच कर लेना है, ठीक है। यहाँ मेरे सारे डिटेल सही, तो मैं यहाँ पे सारे के सारे चेक मार्क कर दूंगा। जैसे ही चेक मार्क कर दूंगा उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं सबमिट बटन का ऑप्शन आ गया है। जैसे ही सबमिट बटन पे मैं क्लिक करूँगा आगे का प्रोसेस हो जाएगा। चलिए फटाफट क्लिक कर लेते हैं। यहाँ पे अब ओके कर देना है। ये देख सकते हैं हमारा रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली हो गया और यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर हमें दे दिया गया है। आपको मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पर भी इसका रजिस्ट्रेशन नंबर और पासवर्ड आपको मिल जाएगा। जैसे ही आपको मिल जाएगा क्लोज करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं गो टू एप्लीकेशन लिखा हुआ है, इस पर हम क्लिक कर देंगे। जैसे ही गो टू एप्लीकेशन पे हमने क्लिक किया तो यहाँ पे देख सकते हैं हमारा एक बार फिर से लोडिंग लेने लग गया है। जैसे ये लोडिंग ले लेगा तब तक हम इंतज़ार कर लेते हैं। तो ये देख सकते हैं हमारा लोडिंग कंप्लीट हो गया और यहाँ पे हमें फिर से एक बार ब्राउज़र के बारे में नोटिफिकेशन दे रहा है, तो इसको हम काट देते हैं। यहाँ पे आपको दिखेगा पर्सनल डिटेल्स। पर्सनल डिटेल्स में हमें अपनी कुछ पर्सनल डिटेल्स फिल करनी होगी। जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारा एप्लीकेशन नंबर, अक्षत तिवारी नाम और यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ, जेंडर, ये पहले से ही हमारा सिलेक्टेड है, इसमें हमें कुछ नहीं करना। अब यहाँ पे मैरिटल स्टेटस में हमें अपना मैरिड है कि अनमैरिड है इसका डिटेल डालना है। तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ अनमैरिड। यहाँ पे आप अपने फादर और मदर का नाम डालेंगे। तो मेरे सिचुएशन में मैंने फादर और मदर का नाम डाला है। आपके सिचुएशन में हो सकता है आप शादीशुदा हो और लड़की हो तो उस सिचुएशन में आप अपने हस्बैंड का नाम डाल सकती हैं। यहाँ पे मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी भी आपको कुछ नहीं करना है। पोस्ट के नेम में data entry operator by default रहेगा, इसमें भी कुछ नहीं करना है। नेशनैलिटी में आपको इंडियन सेलेक्ट कर लेना है। Are you domicile of Bihar, तो आपको यहाँ पे यस करना है। मेरे सिचुएशन में नो है तो मैंने यहाँ पे नो किया है और यहाँ पे उत्तर प्रदेश अपना सेलेक्ट किया है। अगर आप भी बिहार से बाहर के हैं तो आप भी इस फॉर्म को भर सकते हैं।
बस ये होगा कि आपका जो रिजर्वेशन मिलता है वो रिजर्वेशन आपको नहीं मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ आप जनरल कैटेगरी में ही जाएंगे। ठीक है, तो आप किसी भी स्टेट से हो इसको भर सकते हैं। इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे अनरिजर्व का आपको आ जाएगा, आप अनरिजर्व पे क्लिक कर लीजिएगा। अगर आप बिहार के होंगे तो इस पर यस कीजिएगा, आपको यहाँ पे ई डब्ल्यू एस और ओ बी सी जो भी लगाना होगा आप लगा सकते हैं। यहाँ पे आप अपने कोई भी बॉडी पे जो पहचान मार्क्स होता है उसके बारे में लेना है, तो मेरे सिचुएशन में तिल है मेरे फेस पे, तो इसलिए मैंने यहाँ पे तिल ऑन फेस लिख दिया है। इसके बाद आपको आईडी प्रूफ मांगा जाएगा, तो यहाँ पे लास्ट में आप सेलेक्ट कर लेंगे any photo ID proof issue by government. तो यहाँ पे आप पैन कार्ड या आधार कार्ड कुछ भी सिलेक्ट करके यहाँ पे डाल सकते हो। तो मैंने अपने सिचुएशन में आधार कार्ड को डाल दिया, आधार कार्ड का यहाँ पे आप नंबर डाल देंगे अपने आईडी का, जो भी आप यहाँ पे अपना आईडी लगाएंगे। इसके बाद आपको यहाँ पे चेक मार्क करना है और यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट कर लेना है। सेव एंड नेक्स्ट करने से पहले आप एक बार इस डिटेल को ज़रूर मैच कर लें। ये देख सकते हैं यहाँ पे हमारा डाटा सेव सक्सेसफुल दिखाने लगा। ओके करते ही देखिए हम एडिशनल डिटेल्स में आ गए। जैसे ही एडिशनल डिटेल्स में आ गए तो यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि आप डिसेबल हैं, अगर हाँ तो यस कीजिएगा, अगर नहीं तो नो कर दीजिएगा। जैसे आप अपना यस कीजिएगा तो अपना सारा डिटेल यहाँ पे भर दीजिएगा। तो मेरे सिचुएशन में नो है तो मैं यहाँ पे नो कर दूंगा और अब मैं यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट कर दूंगा। सेव एंड नेक्स्ट करने के बाद इसको फिर से मैं ओके कर लेता हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कम्युनिकेशन डिटेल्स के बारे में पूछा जा रहा है एड्रेस। तो यहाँ पे आपको दोनों एड्रेस अगर सेम है तो सेम एड्रेस डाल दीजिएगा, और अगर आपका परमानेंट एड्रेस अलग हो और कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस अलग हो, कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस का मतलब होता है पत्राचार, जहाँ पे आपको कम्युनिकेशन किया जा सके, तो उस एड्रेस को यहाँ पे डाल सकते हैं। अगर सेम है तो दोनों में सेम सेम टाइप करना होगा। तो चलिए फटाफट इसको टाइप कर लेते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं मैंने अपना सारा डिटेल फिल कर लिया है। सारा डिटेल फिल करने के बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पे फिर से क्लिक कर देना है। जैसे सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे हमारा क्वालिफिकेशन एंड एक्सपीरियंस मांगा जाएगा। तो अब हम अपना यहाँ पे क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस भर लेते हैं। तो देख सकते हैं दोस्तों मैंने अपना सारा डिटेल फिल कर लिया है। जैसा कि यहाँ पे अपना बोर्ड नेम डाल देना, मैंने यूपी बोर्ड डाला है, आप अपना बिहार बोर्ड यूपी बोर्ड जो भी हो आप डाल देंगे। यहाँ पे स्कूल और इंस्टीट्यूट का नाम डाल देंगे। यहाँ पे आप अपना परसेंटेज और सीजीपीए जो भी है, ग्रेड ऑफ मार्क्स जिस तरह से आपका दिखाता है वहाँ पे आपको सिलेक्ट कर लेना है। मेरे सिचुएशन परसेंटेज में दिखाता है तो मैं यहाँ पे परसेंटेज सेलेक्ट कर लिया हूँ। यहाँ पे अपना मार्क लिख लिया हूँ जितना मार्क हमें आया है, और यहाँ पे मैक्सिमम मार्क लिख दिया है कितना मार्क का एग्जाम हुआ था। इतना डालेंगे ऑटोमेटिक आपका यहाँ पे परसेंटेज निकल करके आ जाएगा। और यहाँ पे आपको पासिंग ईयर सेलेक्ट कर लेना है। उसी तरह से सेम ट्वेल्थ का भी आपको सेलेक्ट करना है, यहाँ पे क्लिक करना है। टेंथ प्लस टू को आपको यहाँ पे सेलेक्ट करना है, बोर्ड का नाम डालना है, स्कूल का नाम डालना है। यहाँ पे आपको सारा का सारा सब्जेक्ट का नाम लिखना है आपके मार्कशीट में जैसे जैसे लिखा हुआ है, तो आपको यहाँ पे पूरा भर लेना है। यहाँ पे फिर से वही आपको परसेंटेज या सी जी पी ए क्या है उसको सेलेक्ट करना है। सेलेक्ट करने के बाद आपको अपना मार्क्स दिलाना है जो प्राप्त हुआ है आपको मार्क। उसके बाद आपको यहाँ पे फुल मार्क लिखना है, कितने मार्क का एग्जाम हुआ था, और यहाँ पे आपको फिर से पासिंग ईयर आपको ट्वेल्थ वाला अपना दे देना है। यहाँ पे अब आपको देखेंगे कि यहाँ पे टाइपिंग मीडियम मीडियम डिटेल्स पूछा जा रहा है, तो यहाँ पे आपको देखना है कि आपको हिंदी आती है, इंग्लिश आती है, या फिर हिंदी एंड इंग्लिश दोनों की आती है। आपको बता दें दोस्तों, अगर आप सिर्फ हिंदी का सेलेक्ट करते हैं तो सिर्फ आपको हिंदी का एग्जाम लिया जाएगा, अगर आप इंग्लिश का देते हैं तो आपको इंग्लिश का दिया जाएगा। अगर आप हिंदी एंड इंग्लिश दोनों का देते हैं तो आपको दोनों का ही एग्जाम देना पड़ेगा। अगर आप दोनों का एग्जाम देते हैं तो आपको यहाँ पे सिलेक्शन में अपॉर्चुनिटी मिलेगी और आपका ज़्यादा मेरिट लिस्ट में नंबर आएगा, ठीक है, क्योंकि आपको यहाँ पे दो टाइपिंग लिया जाएगा इसलिए आपको ज़्यादा मिलेगा। तो मेरे सिचुएशन है, हम आप यहाँ पे हिंदी एंड इंग्लिश दोनों सेलेक्ट करें क्योंकि मुझे हिंदी एंड इंग्लिश दोनों ही बहुत अच्छा आता है टाइपिंग, तो मैं यहाँ पे इसको सेलेक्ट कर लूँगा। अगर आप इंग्लिश सेलेक्ट करना चाहते हैं तो इंग्लिश करें, हिंदी करना चाहते हैं तो हिंदी करें। अगर आप दोनों जानते हैं तो आप दोनों सेलेक्ट कीजिए, मैं तो रिकमेंड करूँगा आप यहाँ पे दोनों सेलेक्ट करें। उसके बाद आपको यहाँ पे वन ईयर कंप्यूटर का डिटेल डालना है, तो यहाँ पे मैंने वन ईयर कंप्यूटर कोर्स पे क्लिक कर लिया है और यहाँ पे इंस्टीट्यूट का नाम डाल दिया है और यहाँ पे मेरा रजिस्टर्ड इंस्टीट्यूट था इसलिए मैंने यस किया। आपको इस सिचुएशन में नहीं होगा तो आप यहाँ पे नो कर दीजिएगा और यहाँ पे आप अपना मंथ और ईयर डाल दीजिएगा पासिंग कंप्यूटर का, ठीक है, कंप्यूटर कोर्स किस साल में पास किए हैं उसका है। यहाँ पे आपको हायर क्वालिफिकेशन मांगा जा रहा है तो आप यहाँ पे डाल भी सकते हैं, नहीं भी डाल सकते हैं। तो मेरे सिचुएशन में यहाँ पे मैं नहीं डालूंगा क्योंकि ट्वेल्थ पास लेवल का ये वैकेंसी है तो इसमें डालने से कोई फ़ायदा नहीं, तो इसलिए मैं नहीं डालूंगा। एक बार मैं अपना सारा डिटेल चेक कर लूँगा, आप भी अपना सारा डिटेल चेक कर लें। चेक करने के बाद आप यहाँ पे सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिए। जैसे ही सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे देखिए दिखा रहा है कि C G P under intermediate twelfth, यहाँ पे मैंने कुछ छोड़ दिया है तो मैं इसको एक बार फिर से सेलेक्ट कर लूँगा। यहाँ पे मैंने परसेंट सेलेक्ट करना भूल गया था तो यहाँ पे मैं फिर से सेलेक्ट कर लेता हूँ, ठीक है। इसके बाद मैं यहाँ पे अब सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक किया तो यहाँ पे देख सकते हैं डाटा सेव पे फिर से ओके करने के लिए बोल रहा है, कर देता हूँ। ओके करके डेटा सेव कर देंगे। और अब यहाँ पे देख सकते हैं कि टेस्ट सिटी प्रेफरेंस पूछा जा रहा है हमसे कि टेस्ट सिटी प्रेफरेंस आप कहाँ कहाँ लेना चाहते हैं। यहाँ पे हमें तीन ऑप्शन मिल रहा है सेलेक्ट करने के लिए, तीनों अलग अलग आपको सेलेक्ट करना है। तो सबसे पहले हम यहाँ पे सेलेक्ट कर लेते हैं पटना, दूसरा नंबर पे अपना सेलेक्ट कर लेते हैं आरा और तीसरा नंबर पे हम सेलेक्ट कर लेते हैं मुजफ्फरपुर। आपके नज़दीकी जो भी सेंटर हो उसको सेलेक्ट कर लीजिए, वहीं पे आपको टाइपिंग और सीबीटी के लिए सेंटर दिया जाएगा। जैसे इन चीज़ों को आप सेलेक्ट कर लेते हैं उसके बाद सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिए। जैसे ही सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक कीजिएगा, यहाँ पे डेटा को ओके कर दीजिएगा। तो अब आप देख सकते हैं यहाँ पे अब हमें फ़ोटो और डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने का ऑप्शन आ रहा है। तो यहाँ पे अब हम डॉक्यूमेंट्स और फ़ोटो अपलोड करेंगे। तो फ़ोटो अपलोड करने के लिए यहाँ पे देख सकते हैं click here to photo upload पे क्लिक करना है हमें। जैसे क्लिक here to upload पे करेंगे तो यहाँ पे आपको देख सकते हैं कि 50 से 80 केबी के बीच में आपका फ़ोटो का साइज़ होना चाहिए। तो चलिए फटाफट इसको सिलेक्ट करके आपको एक दिखा देता हूँ। यहाँ पे फ़ोटो है, मैं यहाँ पे ओपन कर देता हूँ। तो ये देखिए अपलोड हो रहा है, अपलोड सक्सेसफुल हो गया। यहाँ पे ओके का चिन्ह आ गया है। तो यहाँ पे अब हम इसको क्लोज कर देंगे। इसी तरह से आपको सारा का सारा फ़ोटो अपलोड करना है। याद रखिएगा फ़ोटो का 50 से 80 केबी के बीच में रखिएगा फ़ोटो का साइज़, और सारे डॉक्यूमेंट का 100 से 300 केबी के बीच में साइज़ रहना चाहिए। आपको अगर साइज़ के बारे में पता नहीं कि कैसे कम या ज़्यादा करते हैं तो ये वेबसाइट है, मैं इसका वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ हूँ। यहाँ पे आप जाएंगे और यहाँ पे आप अपने फ़ोटो को अपलोड करेंगे। अपलोड करने के बाद यहाँ पे देख लीजिए अपलोड हो गया, यहाँ से ऑटोमेटिक कर दिया है। तो आप देख सकते हैं इस फ़ोटो को साइज़ क्या है, इसको आप अपने हिसाब से करने के लिए इस पर एक बार क्लिक करेंगे और यहाँ पे देखेंगे अंठावन के बी का ये ओरिजिनल फ़ोटो था और इसे अट्ठाईस के बी में कंप्रेस कर दिया। मान लीजिए मुझे इसको 50 से 80 के बी के बीच में करना तो इसको जस्ट ऊपर करके आप लेकर के जाएंगे, हंड्रेड कैप्शन कर लेंगे, या फिर आपको जब तक यहाँ पे आपके हिसाब से के बी नहीं दे उतना ऊपर और नीचे लेकर के जाएंगे, आपके हिसाब से इसका के बी या फिर साइज़ कह सकते हैं कम या ज़्यादा हो जाएगा। तो यहाँ से आप आराम से कर सकते हैं। उसके बाद अप्लाई करके यहाँ से डाउनलोड पे क्लिक कर दीजिएगा तो आपका फ़ोटो अपलोड हो जाएगा रीसाइज होकर के। तो इसको आप आराम से अपलोड कर लीजिएगा। अगर आपको समझ में नहीं आया है तो आप बोलिएगा, आपके लिए इसके लिए स्पेशल सेपरेट वीडियो बना करके आपको अपलोड कर दिया जाएगा। तो अब आप सारा फ़ोटो और डॉक्यूमेंट्स अपलोड कर लिए होंगे उम्मीद करते हैं। अपलोड करने के बाद आपको यहाँ पे देख रहे हैं साइड में व्यू का ऑप्शन आ रहा है, इन सभी को व्यू करना अनिवार्य है। जैसे ही आप व्यू पे क्लिक करेंगे तो आप क्या अपलोड किए हैं इन चीज़ों को दिख जाएगा और ये वेरीफाई करना ज़रूरी है। उससे अगर वेरीफाई नहीं कीजिएगा तो ये आपका आगे का प्रोसेस नहीं लेगा। तो चलिए मैं फटाफट व्यू कर लिया हूँ और अब मैं यहाँ पे आगे बढ़ता हूँ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं यहाँ पे मुझे एक हज़ार रुपये का पेमेंट करने का अब ऑप्शन दिख रहा है ऑनलाइन के माध्यम से। तो मैं यहाँ पे चेक कर दूँगा और यहाँ पे मेरे से कुछ टर्म्स एंड कंडीशन और एग्रीमेंट लिया जाए तो यहाँ पे मैं इसको क्लिक कर देता हूँ और यहाँ पे कैप्चर दे रहा है ऊपर में, तो इसको मैं फटाफट फिल करके आगे प्रोसेस करता हूँ। प्रीव्यू का ऑप्शन दिखेगा, प्रीव्यू के ऑप्शन पे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे। जैसे प्रीव्यू के ऑप्शन पे क्लिक किए यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका सारा का सारा फॉर्म का डिटेल आ गया। इसे आप एक दो बार आराम से मिला लें, कोई दिक्कत ना हो, क्योंकि बाद में अगर दिक्कत होगी तो आप इसे एडिट कर नहीं पाएंगे और ना ही इसमें सुधार करवा पाएंगे। तो इसलिए आप इसको एक बार बहुत अच्छे से देख लीजिएगा, कोई दिक्कत हो गलती हो उसको तो बैक जा करके उसको आप सुधार लीजिएगा, ठीक है। तो मेरे इस कंडीशन में सही है तो मैं यहाँ से इसको क्लोज़ कर दूंगा और यहाँ से मैं इसको सबमिट कर दूंगा। अब देख सकते हैं यहाँ पे हमें पेमेंट का ऑप्शन आ गया। आप यहाँ पे credit card, debit card, net banking, wallet, जिससे आप पेमेंट करना चाहते हैं कर दीजिए। तो मेरे सिचुएशन में यहाँ पे क्यूआर कोड का ऑप्शन लूँगा और यहाँ पे मेक पेमेंट पे क्लिक कर दूंगा। यहाँ पे प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक कर दूंगा। जैसे ही प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक किया तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमें क्यूआर कोड यहाँ पे दिखाया जा रहा है और यहाँ पे पे यूपीआई आईडी दिखाया जा रहा है, जो आप चाहें उस तरह से कर सकते हैं। तो मैं इस सिचुएशन में क्यूआर कोड को स्कैन करके पेमेंट करूँगा। आप भी चाहें तो इसको कर सकते हैं, आसानी से पेमेंट हो जाएगा।
तो ये देख सकते हैं हमारा पेमेंट सक्सेसफुल हो गया और ये हमारा एप्लीकेशन फॉर्म हो गया। और यहाँ पे हमें मैसेज भी आ गया, your application form has been submitted successfully, payment is successful. अब इसको हम क्लोज कर देंगे और यहाँ से इसको हम प्रिंट आउट निकाल लेंगे अपने एप्लीकेशन का रिसिप्ट। यहाँ पे सेव एज पीडीएफ कर देंगे और इसको हम सेव कर लेंगे अपने कंप्यूटर में। तो ये हमारा finally Beltron data entry operator 2024 के लिए वैकेंसी का रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुल हो चुका है। ये हमारा एप्लीकेशन फॉर्म स्लिप मिल गया है। अब इसका पेमेंट का स्लिप भी हम सेव करके रखेंगे क्योंकि ये हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो सकता है आगे भविष्य में। Thank you दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।